करतव विपत अश्वार वही तसले के निफित्व में अपने इस्पातिक इरादे से देश वासियों का परिशाय कराई सरावी मचकी और पुआरे थाज अश्व शक्ती हमेशा सर्वोंत तब बारत अपना चोहतरवा गंतंत्र दिवस मुनाने जा रहा है आपको पता ही है कि 26 जनवरी 1950 को देश का समविधान लागू हुआ था और तबी से ये दिन रिपब्लिक डी के तौर पर मनाया जाता है दिल्ली के राजपत का नाम बदल कर करतव विपत रखे जाने के बाद पहली बार वहां गंतंत्र दिवस समारव होगा और एजिप्ट के राष्टपती अब्दल फते अलसीसी चीफ गेस्ट होंगे पांच मंत्रियों और सीनियर अधिकारियों के हाई लेवल डेलिकेशन के साथ प्रेसिडेंट अलसीसी नई दिल्ली पहुँच चुके है यह पहली बार होगा जब खाड़ी देशों में से एक एजिप्ट के राष्टे अध्यक्र गंतंत्र दिवस के कारिकरम में मुख्य अतिती के रूप में भाग लेंगे सिसी ने सितंबर 2016 में राजकी यात्रा पर भारत का दोरा भी किया था भारत में गंतंत्र दिवस के अउसर पर आये मुख्य अतिती का विश्यस सम्मान किया जाता है उन्हें भारत के राष्टपती के सामने डार्ड ओफ ओनर दिया जाता है कैसे चुने जाते हैं मुख्य अतिती गंतंत्र दिवस पर मुख्य अतिती को चुननी की प्रक्रिया 6 महीने पहले ही शुरू हो जाती है इसके संबंद में विदिश मंत्रारे जियो पॉलिटिक्स का विश्यस ध्यान रखता है जिस देश के राष्टर दक्ष को आमंत्रित किया जाता है उसके साथ भारत के कैसे संबंद रहे हैं इन बातों का विश्यस ध्यान दिया जाता है साथी इस बात का भी विशेर ध्यान रखा जाता है कि किसी को आमंत्रित करने से किसी अन्य देश के साथ हमारे संबन प्रभावित तो नहीं हो रहे हैं इन सभी बातों पर विचार विरमश करने के बाद विदिश मंत्राले चीफ केस्ट के नाम को फाइनल करता है इस बार मिश्र के राष्टपती को क्यों चुना गया चोतरवे गंतंतर दिवस के अउसर पर मिश्र के राष्टपती अब्दुल्फते अलसीसी को अमंत्रित करने के पीछे एक खास वज़ा ये मानी जा रही है कि मिश्र लंबे समय से भारत का प्रमुख वैपारिक साज़दार रहा है साथी पूरुम में अभी तक किसी भी मिश्र के राष्टपती धर्ष को इस समारों में आमंत्रित नहीं किया गया था जिस कारण भारत ने इस बार उनको बुलाने का फैसला किया है भारत और मिश्र का डिप्लोमेटिक रिलेशन भारत के आजादी के साथ ही शुरू हुआ था इस तरह भारत और मिश्र के आपसी संबंद के 75 साल भी पूरे हो गए इसलिए आमंत्रन और भी विशेस हो जाता है भारत और मिश्र के बीच रिष्टे हमेशा बहतर रहे हैं लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि मिश्र की आर्थी किस्तिती बहुत ठीक नहीं है बलकि यहां भी हाल पाकिस्तान वाला ही है मिश्र का हाल पाकिस्तान और श्रिलंका की आर्थी की स्तिती से कहीं ज्यादा अलग नहीं है मिश्र भी कर्ज में डूबा हुआ है मिश्र पर विदेशी कर्ज की बात करें तो ये बढ़कर 170 अरब डॉलर तक पहुँच गया है हाला कि हमेशा की तरह बोरे हालात में भी भारत अपने मित्र देश मिश्र की मदद कर रहा है ये हूँ और चावल की भारी किल्लत से जूजने वाले मिश्र को खाध्यान संकट से निकालने में भारत ने अब तक पूरा सहयोग किया है वबारीक संबन्द भी दोनों देशों के बीच अच्छे हैं गौर करने वाली बात है कि मुस्लिम देश होने के बावजूद मिश्र के भारत से अच्छे रिष्टे रही है इसके पीछे की वज़ा है मिश्र का आतंगवात के खिलाप मुखर होकर बुलना मिश्र हमेशा सही पाकिस्तानी नीतियों और आतंगवात के खिलापत करता रहा है